हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? Devbhumi skill india center में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो गाइस, आप लोगों के इतने सारे कमेंट्स आ रहे थे कि सर टचलेस के ऊपर वीडियो बनाओ। हमने टचलेस के ऊपर वीडियो बनाई है, आज आप इसको वीडियो देख लीजिएगा। अगर जिस किसी को भी टचलेस लेना होगा तो कांटेक्ट कर सकते हैं। तो गाइस, ज़्यादा समय ना लेते हुए मैं ये जो बाइक है ये हम इस पर टचलेस का यूज़ करके दिखाएंगे। ये जो बाइक हम लाए हैं ये हमारे पड़ोस में ही वॉशिंग वाले हैं, पड़ोस में ही एक शॉप है, उनकी हम बाइक लाए थे। ये गंदी नहीं थी, ज़्यादा गंदी नहीं थी, तो हमने इसको और ज़्यादा गंदा किया हुआ है। इसमें मिट्टी डाली गई है हमारे हाथों द्वारा, ठीक है। हमने मिट्टी डाल के इसको आधा घंटा छोड़ दिया था ताकि ये सूख के जम जाए, और इसी पे ही हम टचलेस का ट्रायल करेंगे। तो ये हमने एक टचलेस का जो है थोड़ा सा chemical मिला के इसमें मिक्स कर लिया है। और जो फोम गन वाला जो सिस्टम है ये मेरे पास था नहीं फ़िलहाल, तो ये भी मैं किसी का लेके आया हुआ हूँ। और जो ये सिस्टम है ये बिल्कुल बकवास है, ठीक है। ये एक टेम्परली मैं आपको एक वीडियो बना के दिखाने वाला हूँ बस, क्योंकि ये जो फोम गन है ये कभी, ये क्या होता है, ये कंपनी के साथ आता है, मोटर के साथ, प्रेशर मोटर के साथ, तो ये कभी काम नहीं करता है। तो मैंने इसमें chemical और ये शैम्पू डाल दिया है। अभी आप देखेंगे, देखिएगा गाइस, फॉर्मिंग अगर थोड़ी कम आएगी तो कोई बात नहीं, बट हमारा मेन उद्देश्य आपको दिखाना है कि ये टचलेस कैसे काम करता है। अभी मैं इसमें पानी और डाल लूँगा, थोड़ा पूरा भर लूँगा, ठीक है। ये जो गन, ये जो फॉर्म बोतल है, इससे फॉर्म ही नहीं निकलता है, बिल्कुल हल्का निकलता है, वो किसी काम का नहीं होता है। इसीलिए हमें अलग से फॉर्म के लिए, फॉर्मिंग के लिए अलग से बोतल लेना पड़ता है। तो आइए मैं आपको दिखाता हूँ इसका रिजल्ट, आप भी देखिएगा। अभी क्या है, इसके हम बोतल के आगे इसको लगा लेंगे, ये देखिएगा, इसको मैं ऐसे अटैच कर लूँगा। तो गाइस, जिस किसी को भी ये लिक्विड लेना होगा तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, मेरा व्हाट्सअप नंबर डिस्प्ले में चल रहा है, ठीक है गाइस। तो आप इस कर सकते हैं। अभी मैं इसको ट्राई करता हूँ, इस पर आपको दिखाता हूँ, ठीक है। अभी तो ये खाली पानी फेंक रहा है, बट देखते हैं अभी इसका हम फॉर्मिंग निकालेंगे। तो मुझे ये जो प्रेशर था इसका ये पसंद नहीं आया, अब क्या करें, वीडियो बनानी थी तो बनानी पड़ गई हमें। अभी मैं आपको इसका रिजल्ट दिखाता हूँ पूरा, ठीक है। वीडियो में आप पूरा बने रहिएगा, और जिसको से को भी chemical चाहिए होगा कांटेक्ट कर सकते हैं, और कमेंट ज़रूर बताइएगा इसका रिजल्ट आप लोगों को कैसा लगा, ठीक है गाइस। तो अब ये देखिएगा इसका फॉर्मिंग आने स्टार्ट हो गई है। तो ये पानी का प्रेशर ज़्यादा मार रहा है, फॉर्मिंग कम कर रहा है, ठीक है। अगर मेरे पास कोई अच्छा प्रेशर है वो मोटर होता तो मैं आपको इसका फॉर्म दिखाता, बाकी जैसे यूट्यूबर दिखाते हैं। इसमें हमने बहुत, मैंने बहुत एक्सपेरिमेंट करके रिजल्ट से इसको बनाया हुआ है। बाकी यूट्यूबरों से ये हमारा अलग है, इसका रिजल्ट बहुत शानदार है और कोई कलर को, गाड़ी के पेंट को डैमेज नहीं करेगा, कुछ नहीं करेगा। ये ओनली नॉर्मल chemical है, ठीक है। और ये हर्बल chemical द्वारा बनाया गया है। तो आप इसकी एक्सपायरी भी, अगर आप इसको लेते भी हैं तो एक्सपायरी इसकी 10 से 20 साल से ऊपर रहेगी, तो समझ लीजिए ये कभी ख़राब नहीं होगा, ठीक है। और जो हमने इसका प्राइस रखा है वो नॉमिनल से रखा हुआ है, पाँच सौ रुपये में दस लीटर आपको मिलेगा, और कोरियर चार्ज वो सब उसमें इंक्लूड रहेगा, फ्री रहेगा।
आप इंडिया के किसी भी कोने से हैं, आपको ये मिल जाएगा। तो गाइस ये देखिएगा, मैंने इसको स्प्रे कर दिया है, आप देखते रहिएगा वीडियो को भी। और ये देखिएगा, ये चल रहा है इसमें स्प्रे। हमने स्प्रे करने के बाद अभी मैं प्रेशर में, पानी का प्रेशर इसका तो ठीक है इस गन का, लेकिन मैं अपने जो हमारा एस टी पी पंप है उससे मैं यूज़ करके दिखाऊंगा पानी का प्रेशर। तो गाइस जब भी आप यूज़ करें तो एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, आपका पानी का प्रेशर भी अच्छा होना चाहिए। इस chemical को यूज़ करने के बाद आपको पानी का प्रेशर भी अच्छा यूज़ करना है, ताकि पानी पड़ते ही गंदगी जो है बिल्कुल छट के अलग हो जाए। तो ये देखिएगा, हमने इसमें पानी का प्रेशर मारा है, अब ये गाड़ी बिल्कुल नई जैसी चमक चुकी है और एकदम सारी गंदगी साफ़, चाहे वो इंजन के अंदर भी कोई गंदगी मिट्टी लगी हो, कई साल पुरानी भी लगी होगी, वो भी निकल के बाहर हो जाएगी।
आपको मैं इसके इस्तेमाल करने का तरीका बता दूंगा, ठीक है। आप जब आप इससे हमसे जो इसकी किट है, दस लीटर की जो किट होगी वो आप हमसे लेंगे तो आपको दो पैकेट आपको मिलेंगे, ठीक है। वो दो पैकेट आपको दस लीटर पानी में मिक्स कर लेना है और उसी दस लीटर पानी को आपको टचलेस बना के यूज़ करना पड़ेगा, ठीक है। बाकी जो भी जानकारी होगी आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं, मैं आपको उसमें पूरी जानकारी से और अच्छे से आपको बता दूंगा। तो गाइस ये थी हमारी टचलेस के ऊपर वीडियो। और एक बात मैं आपको इसके साथ और बता देता हूँ, जो आप टचलेस लेंगे तो वो टू इन वन काम करेगा, ध्यान रखिएगा, टू इन वन काम करेगा। वो Interier cleaner का भी काम करेगा और टचलेस का भी काम करेगा। तो आपको इसमें दो फ़ायदे होने वाले हैं हमारा टचलेस लेने के लिए, कि आपको Interier cleaner भी लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और टचलेस का भी काम हो जाएगा। तो गाइस आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे इसका रिजल्ट बताइएगा। हम मेरे पास हज़ारों लोगों ने इसको ले चुके हैं, ठीक है, मेरे से Interier cleaner भी ले चुके हैं और टचलेस हमारा सेल हो रहा है अभी भी। तो आप लोगों को फीडबैक बहुत अच्छा लगा होगा और जिन्होंने नहीं लिया है वो आप मुझे कांटेक्ट करके हमसे नया जो टचलेस है वो आप हमसे ले सकते हैं। तो गाइस ये थी हमारी वीडियो टचलेस के ऊपर, और आपको कोई भी जानकारी चाहिए होगी तो आप मुझे मेरे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर आप कांटेक्ट कर लीजिएगा। और गाइस अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारा चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और हर वीडियो को ज़रूर देखा करिएगा, हम आप ही के लिए ही वीडियो बनाते हैं। तो गाइस ये हमारा पूरा गाड़ी क्लीन हो चुकी है, ये आप देखिएगा। वीडियो देखने के लिए गाइस आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।